Tej patta aur dalchini दोनों ही हमारे रसोई घर में मसालों के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। ये दोनों खाने का स्वाद दोगुना बढ़ा देते हैं। आयुर्वेद में भी तेजपत्ता और दालचीनी का काफ़ी महत्व है। कई तरह की दवाओं और तेल बनाने के लिए तेजपत्ता और दालचीनी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा तेजपत्ता और दालचीनी का कॉम्बिनेशन वज़न घटाने से लेकर सर्दी जुकाम की परेशानी को भी दूर करने में लाभकारी होता है। तो चलिए वीडियो में तेजपत्ता और दालचीनी के मिश्रण से होने वाले फायदों के बारे में विस्तार से जानते हैं। नंबर एक, इन्फेक्शन के लिए तेजपत्ता में विटामिन सी भरपूर पाया जाता है। वहीं दालचीनी में भी एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं जो इन्फेक्शन को दूर करने में सहायक होते हैं। अगर आप वायरस, बैक्टीरिया इन्फेक्शन से बचना चाहते हैं तो आप तेजपत्ता और दालचीनी के मिश्रण से तैयार चाय का सेवन करें, इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। नंबर दो, ब्लड शुगर के लिए तेजपत्ता और दालचीनी ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में काफ़ी लाभकारी हो सकते हैं, क्योंकि दालचीनी और तेजपत्ता में फाइटोकेमिकल्स पाया जाता है जो ब्लड शुगर को कंट्रोल कर सकता है। नंबर तीन, ठंड के लिए तेजपत्ता और दालचीनी का चाय पीने से ठंड कम लगती है। दरअसल में दालचीनी की तासीर गर्म होती है जो आपके शरीर में गर्मी लाती है, इसलिए अगर आप अपने शरीर को गर्म रखना चाहते हैं तो ठंड के मौसम में तेजपत्ता और दालचीनी से बनी चाय अवश्य पिएं, इससे काफ़ी लाभ मिलेगा। नंबर चार, वजन कम करने के लिए तेजपत्ता और दालचीनी का चाय पीने से वजन कम करने में मदद मिलती है, क्योंकि तेजपत्ता और दालचीनी से बनी चाय शरीर में मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने में मददगार होता है। यह चाय शरीर में अतिरिक्त चर्बी को गला देता है, इसलिए यह वजन कम करने में सहायक है। नंबर पाँच, सर्दी जुकाम के लिए अगर आपको सर्दी जुकाम की समस्या है तो आप तेज पत्ते और दालचीनी का चाय पी सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के मिश्रण से बनी चाय एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरा होता है जो सर्दी जुकाम की समस्या से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। अब आखिर में जानते हैं तेजपत्ता और दालचीनी की चाय बनाने की विधि। सबसे पहले एक पैन में एक लीटर पानी डालें। अब उस पानी को अच्छी तरह से उबालें। जब पानी उबल जाए तो इसमें तेज़पत्ता और दालचीनी डालकर पंद्रह मिनट तक अच्छी तरह उबालें। जब पानी अच्छे से उबल जाए तो इस पानी को छान लीजिए और किसी कांच की बोतल में भर दीजिए और इस पानी को दिन भर सेवन करें। इससे आपके शरीर का वज़न कम हो सकता है और साथ ही अन्य समस्या भी दूर होगी।